इंदोर की व्यापारी से 2 करोड रुपए का गोल्ड बरामत नमस्कार मैं हूँ अंजना और आप देख रहे हैं ता खबरदार न्यूज तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से जबलपुर पुलिस ने संदेह के आधार पर एक यूवग को अभी रक्षा में लेकर जब उसके सामाम के तलास ली तो उसके बैग में करीब 3.5 किलो सोने के जेवर मिले हैं यूवग का नाम सौरप जयन है वे इंदोर करेनी वाला है और अपने आपको सराफा व्यापारी बता रहा है व्यापारी के पास से पुलिस को किसी भी तरह के दस्तावेज नहीं मिले हैं गड़ा पुलिस ने निर्वाचन विभाग की टीन सहित इंकम टैक्स को भी इस पूरे मामली की जौन करी दी है जबलपूर S.P. आदित प्रताप सिंग ने बताया कि विधान सभा चुनाप को लेकर जबलपूर पुलिस रेलबी स्ट्रीसन एरपोर्ट बसे स्ट्रेंड सहित बाइपास में 24 घंटे चैनात रहती है इसे दौरान रविबार की रात करीब 12 बजे मेडिकल के पास आटो से आ रही एक यूवक को रोका गया और उसकी हरकते संदिक्द लगी पुलिस ने जब यूवक को आटो से नीचे उतारा और तलास ली तो उसकी बैग में 3 कुलो से अधिक सोने के जेवरात मिले जेवरात की कीमत 2 करोड रुपे से अधिक की बताई जो रही है पूश्ताच के दौरान यूवक ने बताया कि वै मूलता इंदौर कर रहने वाला है और सराफा व्यापारी है सौरफ जयन ने बताया कि वै अक्सर जवलपूर आता है और यहां पर व्यापारियों को सोने की जेवरात बेचा करता है हालांकि पुलिस के पूशने पर उसके पास जेवरात के कोई व्यात दस्तावेज नहीं मिले है सराफा व्यापारीस और अब जोयन ने बताया कि वे इन दोर से जवलपूर तक बस से आये था और फिर बाईपास से आटू लेकर जवलपूर शहर तरफ आ रहा था इस दोरान पुलिस ने उसे पकड़ लिया करोड़ रुपे के सोने के जब दोहूने के बाद गड़ा थाना पुलिस ने निर्वाचन विभाग और इंकम टेक्स डिपार्टमेन को भी ज़ान करी थी जिसके बाद मौके पर तैसिलदार साहित आयकर विभाग के अधिकारी जेवरात की तोल करनी में जुट गई है गड़ा थानी में चल रही कारिवाई के दोरान सराफा व्यापरी सोरफ जयन से मिले करोड़ो रुपे के जेवरात को इंकम टेक्स ने अपनी कश्ड़ी में रख लिया है पुलिस अब सोरफ जयन को अभी रख्षा मिले कर यह भी जानकरी जुटा रही है कि उसने करोड़ो रुपे की जेवरात कहां से लाई थे पुलिस का कहना है कि यह देखा जा रहा है कि सोरफ की परिवार वालों के पास इन करोड़ो रुपे के सोने के जेवरात के वैद दस्तावेज हैं या नहीं अब तक लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं कैसे ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रहें दखबरदार न्यूस